किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान के टॉप टू वैरायटियों के बारे में, जिनका उत्पादन है 2024 में 100 परसेंट बहुत ही बम्पर मिलने वाला है। यदि मैं एकड़ की बात करूं तो लगभग 35 से लेकर के 38 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन यह दोनों किस्में आपको आसानी से निकाल करके दे सकती है। बहुत ही शानदार किस्म है। इसके लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ कि किस समय पर आप इनकी बुआई करें, किस समय पर इनकी बुआई करें और किस किस तरीके से ये कार्य करती हैं। तो वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखिएगा, तभी आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपको जल्द से जल्द मिल सके। Dhaan ki kheti पर अगली वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं आप कमेंट करके जरूर बताएं। और किसान भाइयों, अगली वीडियो जो मैं लाने वाला हूं उस वीडियो में धान की सीधी बिजाई किस तरीके से कर सकते हैं उसके लिए भी वीडियो आने वाली है, तो इस वीडियो को आप बिल्कुल देखना है। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। किसान भाइयों, पहली जो वैरायटी है, पहली वैरायटी है जो किसान भाइयों अराइस बायर कंपनी की सड़सठ इकतालीस धान। किसान भाइयों, यह बहुत ही अच्छी और बहुत ही शानदार वैरायटी है। यह जो है आप इसकी फ़ोटो देख सकते हैं साइड में, इसे आप खरीद सकते हैं। इसकी जो रोपाई आपको करनी होगी किसान साथियों, वो जो है 20 जून से लेकर के 15 जुलाई तक आपको इसकी रोपाई कर लेनी चाहिए सड़सठ इकतालीस धान की। यदि इस समय पर आप इसकी रोपाई करते हैं तो इसके लिए सबसे सही समय इसका रोपाई का होता है। यदि इसके उत्पादन की बात करूँ तो यह लगभग 28 से लेकर के 32 क्विंटल तक का उत्पादन आपको आसानी से निकाल करके दे सकती है सड़सठ इकतालीस धान। बात करते हैं फसल की तैयारी की, तो किसान भाइयों फसल जो है हमारी तैयार हो जाती है मात्र 110 से 120 दिन के अंदर यह किस्म पक करके तैयार हो जाती है, जो कि मध्यम अवधि वाली धान है। सबसे बड़ी खास बात यह किसान भाइयों कि इसके जो पौधे की लंबाई है, इसके पौधे की लंबाई मात्र किसान भाइयों एक सौ पाँच सेंटीमीटर तक की आसपास होती है। जो यह पौधा नीचे आसानी के साथ नहीं गिर पाता है। इसके जो तने हैं वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होते हैं, यानी कि बारिश में जो है हल्की बारिश में हल्की हवाओं में यह गिरते नहीं। इसके चावल काफ़ी महंगे दाम में मार्केट में बिकते हैं, महंगे दाम में। इसके चावल जो है काफ़ी स्वादिष्ट होते हैं, क्योंकि यह बासमती किस्म में यह वैरायटी आती है। बीस जून से पंद्रह जुलाई तक इसका पौधारोपण कर सकते हैं। यह हाइब्रिड बासमती धान किस्में आती है। इक्कीस दिन इक्कीस से पच्चीस दिन में इसकी नर्सरी तैयार हो जाती है। ये जो समय एक सौ दस से एक सौ बीस दिन का बताया गया आपको, यह धान की बुआई से लेकर के धान की कटाई तक की पूरी जानकारी दे दी गई। अब किसान भाइयों बात कर लेते हैं इस वैरायटी के किसान साथियों बीज दर की, तो आपको लगभग 6 से लेकर के 7 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको यह बीज लेना होगा, तब इसकी बुआई करनी होगी। अब बात करते हैं किसान भाइयों दूसरी वैरायटी के बारे में, तो दूसरी वैरायटी जो है हमारे किसान भाइयों बायर कंपनी की अराइस चौंसठ चौवालीस गोल्ड। किसान भाइयों यह हाइब्रिड किस्म है, यह बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छी किस्म है। बात करी जाए इसके उत्पादन की, तो किसान भाइयों बात करें तो लगभग यह 28 से लेकर के 30 क्विंटल का उत्पादन आपको निकाल करके आसानी से सक्षम होगी। यदि बात की जाए किसान भाई इसके पकने की अवधि की, तो लगभग 125 से लेकर के 135 दिन के अंदर यह पक करके तैयार हो जाती है। अब किसान भाइयों मैं बात करूं इसकी रोपाई आपको कब करनी है, तो किसान भाइयों यह थोड़ी सी हल्की लेट वैरायटी है, तो कोशिश करें कि आप इसकी जो रोपाई करें वो 25 जून से लेकर के लगभग किसान साथियों 15 जुलाई तक आप इसकी रोपाई कर लीजिए, क्योंकि यह बहुत ही अच्छी तरीके से किसान साथियों ट्रेलिंग करती है और बहुत ही अच्छे उत्पादन यह निकाल करके दे सकती है। बात करता हूँ इसकी हाइट की किसान साथियों, तो इसका जो पौधा है लगभग आपको पंचानवे सेंटीमीटर से लेकर के 105 सेंटीमीटर तक का आपको देखने को मिल सकता है। बहुत ही अच्छी वैरायटी किसान भाइयों, तो यह किसान भाइयों को वैरायटी जो है सात से आठ सालों से काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही। इसका चावल जो है मध्यम आकृति का इसका चावल होता है, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट नहीं होता है, पर हाँ ठीक ठाक होता है। तो किसान भाइयों आप जो है बायर कंपनी की दोनों किस्में हैं, दोनों वैरायटियाँ हैं। सड़सठ इकतालीस भी बायर कंपनी की आती है और चौंसठ चौवालीस भी बायर कंपनी की आती है। चौंसठ चौवालीस काफ़ी समय से आ रही, पर सड़सठ इकतालीस धान जो है तीन से चार सालों से ही मात्र आ रहा है। पर किसान भाइयों बात करें तो पिछले दो वर्षों से यह वैरायटी काफ़ी धूम मचा करके मार्केट में रखी है, क्योंकि इस वैरायटी में काफ़ी कम पानी लगता है सड़सठ इकतालीस धान में। और इसके साथ साथ किसान भाई बात करें तो उत्पादन बहुत ही अच्छे निकल करके देता है और सेम बासमती का टेस्ट इसका खाने में आता है, जो कि किसान भाई काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, क्योंकि मंडियों में इसका भाव जो है काफ़ी ज़्यादा दूसरे धान के मुकाबले ज़्यादा ऊँचे दाम पर बिक जाता है। तो किसान भाइयों यदि आप एक धान में मुनाफे वाली खेती करना चाहते हैं dhaan ki kheti में, तो आप दोनों में से कोई सी भी एक किस्म को लगा करके शानदार उत्पादन और शानदार फ़ायदा कमा सकते हैं। और किसान भाइयों एक बात ध्यान दीजिएगा, बायर कंपनी के जो बीज आते हैं वो मार्केट में काफ़ी नकली भी आते हैं और दुकानदार इनको देना भी नहीं चाहते हैं, क्योंकि इसमें जो है प्रॉफिट बहुत ही कम या नाम मात्र का ही होता है। तो किसान भाइयों आप बहकावे में दुकानदारों के ना आए और आप जो है जीत करके जो है सड़सठ इकतालीस या चौंसठ चौवालीस अपने घर लेकर के आएँ और इसकी बिजाई करें। किसान भाई मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि जितना शानदार उत्पादन आपको यह दोनों वैरायटियों में से निकाल करके एक वैरायटी देगी, इतना उत्पादन आपको कोई अन्य धान की वैरायटियाँ बहुत ही मुश्किल से दे पाएंगी। और यह किसान भाई इसमें रोग भी काफ़ी कम देखने को मिलता है और यह काफ़ी अच्छी शानदार विश्वसनीय बायर कंपनी का जो कि एक इंटरनेशनल सीड का और पेस्टिसाइड का ब्रांड है। तो आप इस धान की वैरायटी को लगा करके अच्छा से अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं 2024 में। धन्यवाद।